ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको महापूर्णमासी का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। फाल्गुन पूर्णमासी का। फाल्गुन पूर्णमासी पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है और इस दिन आपको कैसे उपाय करने हैं, कौन सी चीज़ खानी है, कौन सी राशियाँ भाग्यशाली हैं, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। दोस्तों, होली का जो दिन माना जाता है, ये बहुत ही बड़ा दिन माना जाता है। इस बार होली पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। लगभग नौ राशियों के लिए सीधा सीधा लाभ पहुँच रहा है। ग्रहण का राशि परिवर्तन जो नौ राशियों की किस्मत बदलेगा, सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी। तो होली का जो दिन है, जिस दिन होलिका दिन होता है, उस दिन की जो रात है वह बहुत ही श्रेष्ठ मानी जाती है। उस दिन जो व्यक्ति उपाय करते हैं उनको विशेष लाभ मिलता है। होलिका देने वाले दिन हम भगवान विष्णु का पूजन करते हैं और जिस जगह पर होली जलाई जाती है वहां पर भी हम पूजन करके आते हैं। साथ ही जब होलिका दहन हो रहा हो तो उस समय कुछ उपाय जरूर करने चाहिए। जैसे आपको हाथ में थोड़े से चावल, काले तिल, एक बतासा, बतासे में घी की भीगी हुई दो लौंग लगा दें, एक सूखा गोला ले लें। अब इस गोले के अंदर थोड़ा सा मीठा भर लें और जो आपने बतासा लिया है लौंग लगा हुआ वह आपको इसके अंदर डाल देना है और इस नारियल को आप ग्यारह परिक्रमा होली की दे करके उसके अंदर डाल देना है, सभी का हाथ लगा करके, जिसका बहुत ही अच्छा योग है। इस दिन नौ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। ये राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं, क्योंकि गुरु और सूर्य, चंद्र, बुध, इनका जो है बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। यह योग बेहद ही लाभकारी योग है। इस दिन विशेष उपाय किए जाते हैं, जिनमें से मैंने आपको एक उपाय बताया है। वो आपको होलिका जब जल रही हो तब आपको यह उपाय करना है। और जब होली जल रही हो तो उस समय आपको एक गाय का उपला लेकर के, एक गाय का उपला लेकर के और उस पर आपको रोली का टीका लगा करके होलिका दिन में डाल देना है। अपनी मनोकामना बोलते हुए होली की परिक्रमा कर लेनी। इस दिन दोस्तों कई चीजों का खाने का विशेष महत्व होता है, लेकिन इस दिन जो गेहूं की बालें होती हैं, गेहूं और जौ की जो बालें होती हैं, वह भून करके जरूर खानी चाहिए। इसका विशेष महत्व होता है। इससे हमारे घर में बरकत बढ़ती है, धन बढ़ता है। और इस दिन अगर आपके पास उड़द वाला पापड़ है तो आप घर में जब अग्नि जला रहे हो तो उसमें वह पापड़ सेक करके जरूर खाना चाहिए, जिससे स्वास्थ्य में विशेष लाभ मिलता है। ये एक उपाय होता है जो देखने में साधारण है, लेकिन इसका प्रभाव बहुत ही ज्यादा होता है। तो भगवान को भोग लगा करके यह चीज आपको जरूर खानी है।
तो बहुत अच्छा योग बना हुआ है और लगभग ये नौ राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान शिव की कृपा से आपको विशेष लाभ मिलेगा। थोड़े से काले वाले जो चावल आते हैं, वह अपने ऊपर उसार करके जलती हुई होली में अगर आप डाल देते हैं तो समझ लीजिए कि आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।